Hello friends, today I will discuss about the Indian philosophy for CGPSC prelims. तो आप में से कई लोगों ने कमेंट किया था कि आप INDIAN PHILOSOPHY पे वीडियो लाइए, तो मैं वीडियो लेके आया हूँ। और आपने अगर मेरा एनालिसिस का वीडियो देखा है तो आप जानते होंगे कि चार से पाँच क्वेश्चन आते हैं CGPSC प्रीलिम्स के एग्जाम में INDIAN PHILOSOPHY से। तो इसका पढ़ाई बहुत आसान है, हमें ज़्यादा पढ़ाई नहीं करनी होती है और जो एग्जाम में चार से पाँच क्वेश्चन आते हैं वो आपसे आसानी से सॉल्व हो जाएंगे अगर आपके पास सही मटेरियल रहा तो। तो उसी सही मटेरियल को प्रोवाइड करने के लिए मैंने ये वीडियो सीरीज स्टार्ट किया है, तो आप मेरे इस वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। तो मैंने अपने पिछले वीडियो में पांच स्टेप बताए थे आपको कि CGPSC PRE के लिए कैसे स्टडी करना है। तो पहला स्टेप है अंडरस्टैंडिंग द सिलेबस। तो ये सिलेबस जो दिख रहा है आपको ये INDIAN PHILOSOPHY का है, लेकिन ये जो है सीजीपीएससी मेंस का है। मेंस में वेस्टर्न philosophy भी है, लेकिन हमें CGPSC PRE में सिर्फ INDIAN PHILOSOPHY के बारे में पढ़ना है। तो दोनों के पढ़ाई में सबसे बड़ा डिफरेंस क्या है ये समझते हैं। तो प्री और मेंस में डिफरेंस ये है कि मेंस में हमें हर चीज़ डिटेल में पढ़नी है, लेकिन हमें प्री में सिर्फ जो जो वर्ड है उनके सिर्फ मीनिंग पता होने चाहिए और जो जो philosophy है उसके फाउंडर कौन है, प्रोफाउंडर कौन है, ये जानने हैं और अलग-अलग जो पर्सन है उन्होंने क्या-क्या philosophy दिया है वो सब हमें समझना है। जैसे कि हमें वर्ड का मीनिंग पता होना चाहिए, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं स्थित प्रज्ञ है, रीत है, स्वधर्म है, मेटाफिजिक्स है, तो इन सभी के मीनिंग सिर्फ हमें पता होने चाहिए। तो ये था सिलेबस। सिलेबस को आपको याद भी रखना है। अगर आप इस सिलेबस को ही याद रखते हैं तो आपसे दो से तीन क्वेश्चन भी बन सकते हैं CGPSC PRE में। जैसे कि पहले क्वेश्चन पूछा गया है कि स्यादवाद किस philosophy के अंदर आता है, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं philosophy ऑफ जैन में स्यादवाद दिया है, तो सिलेबस से ही आपका क्वेश्चन बन गया। और इस साल जो कि दो हज़ार बीस में एग्जाम हुआ था उसमें आया था कि प्रैक्टिकल वेदांत किसने दिया है, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं स्वामी विवेकानंद। तो आपको सिर्फ सिलेबस भी याद रखने से दो से तीन क्वेश्चन बन जाते हैं। तो इस सिलेबस को आप लिख लीजिएगा, अच्छे से याद भी कर लीजिएगा। अब हम सेकेंड स्टेप पे जाते हैं, तो उस पे मैंने वीडियो बनाया हुआ है एनालिसिस का, आप आई बटन पे क्लिक करके देख लीजिएगा। अब थर्ड स्टेप है CGPSC PRE की स्टडी करने का कि रीड थोरोली। तो अब हम इसको अच्छे से पढ़ते हैं। तो सबसे पहले हम जानते हैं INDIAN PHILOSOPHY के बारे में। What is Indian philosophy? So Indian philosophy refers to the philosophical tradition practised in the Indian subcontinent. तो मतलब यह है कि जो इंडिया में जो philosophy यूज्ड होती है, जो ट्रेडिशन में है, वो INDIAN PHILOSOPHY है। philosophy का जो मीनिंग होता है वो होता है फिलो प्लस सोफिया। तो इसका मतलब ये होता है कि लव फॉर विजडम, यानी कि हमें नॉलेज के लिए जो एक प्यार होता है उसको philosophy कहते हैं। तो philosophy में मेन जीवन जीने के तरीके को बताया जाता है। और मेरे Instagram Page को भी लाइक करिएगा, वहाँ मैं स्टडी से रिलेटेड पोस्ट डालते रहता हूँ। फिर हम क्लासिफिकेशन देखते हैं INDIAN PHILOSOPHY का। So there are three basis for classification. First one is whether Vedas as source of knowledge और not. Second one is whether it believes in Atma and Brahma और not. Third one is whether it believes in after life and Devas और नॉट। तो ये तीन बेसिस है। पहला है कि वेद को as a source of knowledge मानते हैं कि नहीं, दूसरा है कि आत्मा और ब्रह्म में बिलीफ है कि नहीं, और थर्ड है आफ्टर लाइफ और जो देव होते हैं उनमें बिलीफ है कि नहीं। तो इस बेसिस पे दो पार्ट में डिवाइड किया गया है INDIAN PHILOSOPHY को। फर्स्ट है ऑर्थोडॉक्स स्कूल, जिसको हिंदी में आस्तिक कहा जाता है, and second one is heterodox school, जिसको कि हिंदी में नास्तिक कहा जाता है। तो ऑर्थोडॉक्स स्कूल है, इन तीनों पे बिलीव करता है, वेदास, आत्मा, ब्रह्म और आफ्टर लाइफ देवास पे, और हिट्रोडॉक्स इन तीनों पे बिलीव नहीं करता है। अब हम इसको और जानते हैं ऑर्थोडॉक्स स्कूल और हिट्रोडॉक्स को। तो first one is orthodox, which is also called Astik in Hindi. तो इसमें first one is Nyaya, which is given by Gautam, Rishi Gautam. Second one is Vaisheshika, which is given by Rishi Kanad. Third one is Sankhya, which is given by Rishi Kapil. Fourth one is Yoga, which all knows it is given by Patanjali. Fifth one is Mimamsa, which is also called Purva Mimamsa, it is given by Jaimini. Last one is Vedanta, also referred as Uttar Mimamsa, given by Badarayana. These are collectively called six schools of Indian philosophy. तो ये जो सिक्स philosophy है, ये सिक्स है, तो इसको हिंदी में षड दर्शन कहा जाता है, ये भी आप याद रखिएगा। यहाँ से क्वेश्चन क्या आता है ये आप समझिए। पहले क्वेश्चन आए हैं कि Nyaya philosophy is given by whom, तो answer is simple, Rishi Gautam. तो आपसे यही क्वेश्चन पूछा जाएगा कि कौन सा philosophy किसने दिया है या फिर किसने कौन सी philosophy दिया है, या फिर क्वेश्चन आ सकता है कि ऑर्थोडॉक्स philosophy के अंदर कौन-कौन से philosophy आते हैं, तो ऑप्शन दे दिया रहेगा, तो आपको ये याद करना है। तो क्वेश्चन ऐसे ही आते हैं, इसलिए मैं आपको सिर्फ मेन मेन नाम बता रहा हूँ, और आपको पहले बताया हमको नाम और पर्सन के नाम याद रहने चाहिए, इसलिए मैं आपको ये बता रहा हूँ। हमको पूरा डिटेल में नहीं पढ़ना है, इसके जो टीचिंग्स है उस पर मैं अपना अलग वीडियो लाऊंगा। Now second one is heterodox school of philosophy, which is also called Nastik in Hindi.
तो first one is Jainism which is given by और founded by Mahavir, who was the 23rd Tirthankar of Jain religion. Now second one is Buddhism, which is founded by Gautam Buddha. We all know that. And third one is Charvak or Lokayat. Fourth one is Ajivika given by Makhali Gosala. Fifth one is Agyan. इसको हम अज्ञान पढ़ते हैं। तो ये पांच थे हेटेरोडॉक्स यानी कि नास्तिक philosophy के अंदर। तो आपको भी ये सब याद रखना है कि किसने क्या फाउंड किया था, इसके फाउंडर कौन है, और हेटेरोडॉक्स और ऑर्थोडॉक्स में क्या क्या आते हैं, आपको भी ये याद रखना है। इसका नोट्स आप बना लीजिएगा, जो जो पॉइंट लिखे हैं आपको ऐसे ही बनाना है। Now we will discuss about the Vedanta philosophy. तो जो ऑर्थोडॉक्स में वेदांत philosophy का, उसके अंदर और कुछ कुछ पार्ट है, उसके बारे में जानते हैं। First one is Dvaita, also called dualism. It is given by Madhvacharya. Second one is Advaita, also known as non-dualism, given by Shankaracharya. Third one is Vishishtadvaita, also known as monism of qualified whole, given by Ramanujacharya. Fourth one is Dvaitadvaita, also known as dualism, non-dualism, given by Nimbakacharya. Fifth one is Shuddhadvaita, which is also called purely non-dualism, given by Vallabhacharya. And last one is Achintya Bheda Bhed, which is also called in English inconceivable oneness and difference, which is given by Chaitanya Mahaprabhu. तो ये थे वेदांत philosophy के। अगर आपके पास कुछ ट्रिक है इसको याद करने का तो आप कमेंट करके बताइएगा उसको। और अभी ये हो गया थर्ड स्टेप जिसमें हमें रीड थोरोली था, तो ये मैंने आपको बता दिया, इसको पढ़ना है। अब चौथा स्टेप होता है नोट्स बनाने का, तो हमें अपने नोट्स खुद बनाने हैं। तो अभी जो जो मैंने ऐसे पॉइंट वाइज लिखा है, इसी को आप पॉइंट वाइज लिख लेंगे तो आपका नोट्स हो जाएगा। मैं अलग से नोट्स भी पीडीएफ में प्रोवाइड कर दूंगा अपने Telegram channel पे, उसका भी लिंक मैं आपको दे दूंगा, तो मेरे Telegram channel को ज्वाइन कर लीजिएगा। अब ये चार स्टेप हो गए, understanding the syllabus, analysis, read thoroughly. Fourth one is make your own notes. Now we come to the solving question. तो ये क्वेश्चन है, तो 2014 यानी कि 2014 में जो क्वेश्चन था, question was the founder of Advaita philosophy is, so five option are given, so right answer is Shankaracharya. Uh, 2018 में जो क्वेश्चन था वो था who was the propounder of Nyaya philosophy, so correct answer was Gautama.
2019 में जो क्वेश्चन था, Shankara's philosophy is known as, so correct answer is non dualism. And next question is which is called Lokayat Darshan, तो राइट आंसर इज चार्वाक। तो ये जो क्वेश्चन थे ये अभी हमने जस्ट पढ़े, वहीं से आंसर थे, तो हमें कुछ बहुत ज़्यादा नहीं पढ़ने। आप यहाँ पे देख सकते हैं सिंपली अद्वैत है तो कौन दिया है वो पूछा है, न्याय का भी प्रोपाउंडर कौन है ये पूछा गया है। हाँ, आप यहाँ पे एक चीज़ गौर करिएगा, जो 2014 में ये क्वेश्चन था वही सेम 2019 में पूछा गया है, बस इसमें जो अरेंजमेंट था वो चेंज कर दिया गया है। इसमें फाउंडर पूछा गया था पहले, अब यहाँ पे फाउंडर का नाम दिया है, उसका philosophy पूछा गया है। इसलिए मैंने आपको बोला है कि आप प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन जरूर सॉल्व करें, इससे आपको फायदा होगा। CGPSC PRE में क्वेश्चन रिपीट होते हैं। तो this was the video on Indian philosophy. I hope you like you like the video. Thank you for watching. इस वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा।